तो भगवंत मान के हाथ में वो ओथ भी ना आती जिसमें कहा था कि मैं मैं ये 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 पद संभाल रहा हूं। ये सब परमात्मा की तरफ से कोई विधि विधान बने बने होते हैं। आज खुशी का दिन ये है कि पंजाब में चार बाई इलेक्शन थे। बरनाला से हमारे जो संगरूर में आता है वो हमारे एमपी बन गए मीत हेयर जी, वो बरनाला सीट खाली हो गई थी। और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजा वड़िंग जी वो लुधियाना से एमपी बन गए तो गिद्दड़बाहा सीट खाली हो गई, वो एमएलए थे। डेरा बाबा नानक से जो एमएलए थे वो एमपी बन गए गुरदासपुर से, तो डेरा बाबा नानक सीट खाली हो गई। होशियारपुर से हमारे डॉक्टर राजकुमार चब्बेवाल हमारे एमपी बन गए तो चब्बेवाल सीट खाली हो गई। चार सीटों का बाई इलेक्शन था। और मैं आपको खुशी से बताना चाहता हूं, उन चार में से तीन को बड़ी जबरदस्त लीड से जीत के आए हैं, जो आम आदमी पार्टी के पास पहली बार आई हैं। तीनों तीनों सीट आम आदमी पार्टी ने पहली बार जीती है। वो बाईस बाईस में इतनी आंधी चल रही थी तब भी नहीं आई थी, अब आ गई, क्योंकि लोगों को कामों का पता चल गया। लोगों को अरविंद केजरीवाल के, लोगों को दिल्ली सरकार के, पंजाब सरकार के काम का करने का पता चल गया कि कैसे काम करते हैं। तो प्रदेश अध्यक्ष की पत्नी बाईस हजार से हारी है गिद्दड़बाहा में, तेरह साल से उन्हीं का कब्जा था जी। बाईस हजार से हमारा कैंडिडेट जीता है गिद्दड़बाहा से। और जो अहंकार जो बोलता है, कई बार वो कहते हैं ना अहंकार और खुदा का वैर होता है। अहंकार था कांग्रेस के कुछ एमपीज के वहां डेरा बाबा नानक में छह हजार से उनकी पत्नी हारी है। ये तो ये तो टिकटें अपनी पत्नी वत्नियों को देते हैं ना, इधर उधर तो इनको पता ही नहीं है ना क्या होता है। तो बीजेपी की चार में से तीन पर जमानत जब्त है जी। अब दिल्ली में देख लेना आप कृपया। और चौथी में बड़ी मुश्किल से बची है। अगर अपील अपील कर देना हम इलेक्शन कमीशन में कि इसकी भी जमानत रख लो, वो वो भी बीस हजार रुपया छोड़ देंगे कुछ, चलो जी जमानत जब्ती समझो हमारी भी, पता नहीं कुछ कुछ मतों से ही बची है। मतलब जमानत, जमानत क्या होती है? बीस हजार रुपया डिपॉजिट करते हैं, अगर आपको सोलह परसेंट से कम वोट पड़ते हैं तो आपको वो बीस हजार रुपया वापस नहीं मिलता। इसको बोलते हैं जमानत जब्त, ठीक है ना। तो तीन जगह से तो मिलेगा नहीं, चौथी जगह पे वो लेंगे नहीं, तो समझो चारों ही जमानत जब्त हो गई। अब दिल्ली में सत्तर सत्तर में से बीजेपी को कितने बीस हजार वापस करवाओगे?
ज़ीरो करवा दो बस। बीस हज़ार इनके लिए क्या है? इनके लिए क्या है? हाँ वही वही मैं तो कहूँगा अरविंद केजरीवाल जी को और राघव चड्ढा जी बैठे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में अस्सी डालो कि वो बीस हज़ार कम से कम जनता के लिए तो यूज़ कर सकें कि जो जमानत जब्त होती है, वो पैसा जो है, वो पब्लिक के लिए यूज़ कर सकें। जी, ये वो पैसे हैं जो आपने एक रिजेक्ट बंदे को रिजेक्ट करके आपने पैसे दिए और ये पैसा आपको मिल रहा है। तो लोगों में ये भी कंपटीशन हो जाएगा, इसका भी बीस हज़ार लेना है। और बीस हज़ार को बढ़ा के थोड़ा पचास हज़ार या लाख भी करना चाहिए, ताकि पब्लिक के पास थोड़ा पैसा तो जैसे सीएम साहब कहते हैं कि वन नेशन वन इलेक्शन नहीं, ये तो हर रोज ही इलेक्शन होनी चाहिए। इलेक्शन के समय तो नेता जो है वो काबू आते हैं। इलेक्शन के समय तो कहते हैं हम ये दे देंगे, ये दे देंगे, ये दे देंगे। तो इसीलिए मुझे आज जब बारह एक बजे तक पता चला, सीएम साहब ने कहा, दिल्ली आओ, दिल्ली के लोग आपका इंतज़ार कर रहे हैं और हम बड़े मंच पर ये बोलना चाहते हैं कि आम आदमी, वो कुछ सोशल मीडिया पर या जो इनका ट्रोल मीडिया है, इनका पता नहीं कौन सा मीडिया है, तो ये करते रहते हैं ना, पता नहीं, ये झाड़ू बिखर गया, झाड़ू खिलर गया, झाड़ू में से एक दो वीक जो तीले होते हैं ना, वो अगर सफ़ाई करते करते निकल भी जाएँ, झाड़ू सफ़ाई करता रहता है। अगर कमल के फूल में से एक पत्ती काट दो, वो कमल का फूल नहीं रहता। अगर पंजे में से एक उंगली काट दो, वो पंजा नहीं रहता। हमारा तो झाड़ू रहेगा, हमारा झाड़ू सफ़ाई करता रहेगा। और पहले इस झाड़ू से हम सिर्फ़ दुकान या मकान साफ़ करते थे, अब अरविंद केजरीवाल की अगुवाई में इस झाड़ू से पूरा हिंदुस्तान साफ़ किया जाएगा। हम तो फकीर लोग हैं, हम तो छोड़ चुके हैं काम, पैसे कमाने वाले काम तो छोड़ चुके हैं जी। हमारा कोई बसों में हिस्सा नहीं है, हमारा कोई रेते की खड्डों में, खन्नों में हिस्सा नहीं है। हम तो ये काम, वो गुलजार जी का एक शेर है कि पहले भी बाज़ार से खाली हाथ ही आते थे, उस समय पैसे नहीं होते थे, अब ख्वाहिश नहीं है। आते अब भी खाली हाथ ही हैं। तो अब सिर्फ़ एक ही ख्वाहिश है, जनता खाली हाथ ना रहे, जनता की जेब भरी रहे और जनता के बाज़ार जब जनता जाए तो उसका बटुआ जाए वो भरा रहे। यही रेवड़ी चर्चा हुई है, शुरू की गई है, वो यही है कि भाई आपकी, आपके पैसे आपको दे रहे हैं, इसको रेवड़ी क्यों कह रहे हैं? रेवड़ियाँ मुफ़्त की रेवड़ियाँ क्यों? जनता के पैसे को जनता में देने में क्या दिक्कत है? अगर ये रेवड़ी है मोदी साहब तो पंद्रह लाख वाला पापड़ कहाँ है?
वो कहाँ गया पापड़? पंद्रह लाख देंगे हर एक घर को। इस चक्कर में दो तीन घरों ने तो हमारे पंजाब में नोट गिनने वाली मशीनें भी ले ली भी। चलो पंद्रह लाख आएगा, कौन सा पंद्रह लाख? नोटबंदी करके दो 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 चार हजार बचा था घर पे, वो भी ले गए निकाल के। ठीक है ना? जीत के आए हैं और जीते हुए हैं और जीतते रहेंगे। और अगली बारी दिल्ली की है, दिल्ली के बाद फिर पंजाब की बारी है, पंजाब के तो हमारा तो एक रिश्ता ऐसा बन गया है दिल्ली और पंजाब का कि हमारे वॉलंटियर जो हैं वो हमें कह रहे हैं जी कब जाना है दिल्ली। मैंने कहा जी अभी वहां इलेक्शन हुई है, अभी बाई इलेक्शन, उससे पहले पंचायत इलेक्शन, पंचायत इलेक्शन भी जीत गए हम, नब्बे परसेंट से ज्यादा सरपंच हमारे बन गए। अभी म्यूनिसिपल कारपोरेशन की इलेक्शन होगी दिसंबर में, मैंने कहा उसके बाद चले जाना। इतने ज्यादा, मतलब मैं कहूं जिसको पंजाबी में बोलते हैं, इतने ज्यादा वो आ, काले हैं, जल्दबाजी में है कि हमें दिल्ली भेजो, जल्दी दिल्ली भेजो जी, जनवरी आ रही है, बस जनवरी फरवरी में हम दिल्ली में सरकार बनानी है। और आप भी एक वादा करो कि अरविंद केजरीवाल देश के इतिहास में ऐसा बंदा दो बार जिसने CM का पद छोड़ दिया, दो बार, वरना वरना शमशान घाट की कमेटी का प्रधान बना दो भाई साहब, वो नहीं छोड़ता। दो बार दिल्ली का पद छोड़ दिया, इस्तीफा दे दिया। लोग जब दोबारा बनाएंगे तब बनूंगा, नहीं तो बनूंगा नहीं। इसके लिए तो जिगरा चाहिए ना, इसके लिए जिगरा चाहिए, इसके लिए जिगरा चाहिए, और जिगरा हमारे नेता के पास है। इसीलिए अगर वो कहते हैं ना कि लड़ती, तो ये ये आपके मन की भड़ास है असल में, और ये सच्चे दिल से निकली है। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। देखो फर्क कितना होता है, जब 2020 में इलेक्शन हो रहे थे दिल्ली के, तो रामलीला ग्राउंड में प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक बहुत बड़ी सभा की। मैं भी यहीं था, प्रचार कर रहा था, आपके मोहल्लों में भी मैं आया था, अभी भी आऊंगा। तो केजरीवाल साहब के साथ मैं बैठ के देख रहा था लाइव, बहुत रश था। अचानक से नारे लगने लगे, तो मैंने अरविंद जी को कहा जी शपथ लेने की तैयारी करो, आप मुख्यमंत्री बन जाओगे। तो इन्होंने कहा भगवंत आपको कैसे पता? मैंने कहा जी नारे सुनकर पता चल गया। कहते नारे तो ठीक लग रहे हैं यार, रश भी बहुत है। मैंने कहा सर रश बहुत है, नारे ठीक नहीं लग रहे। कहते कैसे? मैंने कहा जी देखो तो सही, नारे लगाने से पता चल जाता है कि आप कैसे हो, आपका मूड कैसा है। स्टेज पर नारा लग रहा था हर हर मोदी, और लोग कह रहे थे हर हर मोदी।
मैंने कहा सर हाथ ऊपर जा रहा है, गर्दन नीचे जा रही है, ये दिहाड़ी पर आए हैं, ये वोट नहीं डालेंगे। वही काम हो गया भाई साहब। हर जगह पे, हर जगह पे दिहाड़ी पे ले जाते हैं ये कहने के लिए मोदी मोदी, मोदी। भाई साहब आप बता दीजिए, दिल से बता दीजिए, एक बंदे को, को भी कहा है कि केजरीवाल का नारा लगाना है? दिल से निकल रहा है ना, जो बात दिल से निकलती है वो असर रखती है। लोगों को अक्सर कहते सुना है जिंदा रहे तो फिर मिलेंगे, लेकिन इस पंजाबी दिल ने कहा है मिलते रहे तो जिंदा रहेंगे। मिलता रहूंगा, आते हैं आपके पास भी और दिल्ली जीतेंगे। बहुत बहुत मुबारकबाद आपको। और मैं अब अपनी तरफ से रिक्वेस्ट करूंगा आम आदमी पार्टी के सुप्रीमो पूरे देश को संबोधन करें, क्योंकि पूरा देश सुन रहा है, क्योंकि ये बहुत बड़ा, आज बहुत बड़ा दिन है और आज के दिन इनका बोलना बहुत महत्वपूर्ण है। पूरा देश सुनना चाहता है कि आने वाले दिनों में राजनीति की दशा और दिशा क्या होनी चाहिए। मेरी मुराद है आपकी तालियों के बीच अरविंद केजरीवाल।